जी अस्सलाम वालेकुम, welcome To Pakistan stocknetis. Video के दूसरे के हिस्से की तरफ चलते हैं और मार्केट की समरी को आज डिस्कस करते हैं। आज कोई चार्ट शार्ट डिस्कस नहीं करेंगे और देखेंगे कि क्या पोजीशन है, क्या मामलात हैं मार्केट के में। जो आज अपवर्ड मूवमेंट आई है, क्या पूरी मार्केट पर इस किसका इफेक्ट हुआ है, कौन कौन से शेयर कहां कहां तक पहुंचे हैं, इसका थोड़ा सा जायजा लेते हैं। देखिए आज जो है वो 1200 पॉइंट्स मार्केट ने डाले हैं, अच्छी बात है। चलते हैं समरी की तरफ। आज जो है पिचासी कंपनीज जो हैं वो नीचे हैं और दो सौ चौंसठ कंपनियां जो हैं ऊपर हैं। चलें कोई बात नहीं, कुछ नीचे भी रहना चाहिए। सबसे पहले ऑटोमोबाइल असेंबलर्स की बात करें तो सारे ही चले। आ, साजगार में तीन रुपये पड़े हैं, पाक सुजुकी में आठ रुपये, होंडा एटलस कार में साढ़े नौ रुपये, मिल्लत ट्रैक्टर में भी चलें तीन रुपये पड़े हैं, इंडस मोटर में तेरह रुपये पड़े हैं, हिनो में कुछ नहीं पड़ा, छोटे गंधारे में चार रुपये और बड़े में आठ रुपये। चलें अच्छी बात है यार, अब चीज़ें अपवर्ड मूव की तरफ आई हैं। मैं अभी कल ही मेरे क्लाइंट्स के, आपको पता है कि हमारी कंसल्टेंसी सर्विस है, अब चलें इसमें तड़का लग गया, बात कहीं और जाने लगी थी कि, और उसमें हमारी जो है वो दो किस्म की सर्विस होती है, एक इनहेंस सर्विस है और दूसरी बेसिक है। बेसिक में टेक्स्ट वगैरह चलते रहते हैं, लेकिन इनहेंस सर्विस जो है इसमें आ, हमारा तरीकाकार ये है कि एवरी वीकेंड पे हम क्लाइंट्स के साथ बात भी करते हैं कोई पंद्रह बीस मिनट, और जायज़ा लेने की कोशिश करते हैं कि उनके पास शेयर्स कौन से हैं, पैसे कितने बचे हैं उनके पास, लॉस में क्या है, प्रॉफिट में क्या है, इसका ज़रा जायज़ा लेने की कोशिश करते हैं। इसकी फ़ीस भी ज़्यादा है। तो अभी कल ही की बात है कि मैं अपने क्लाइंट के साथ जो है वो मीटिंग में बात हो रही थी, तो मैंने उनसे ये गुजारिश की कि मार्केट जब रिवर्स करेगी तो ऑटोमोबाइल सेक्टर जो है ये लीड करेगा। और उनके पास मेरा ख्याल है शायद साजगार की हम बात कर रहे थे, तो इसके बारे में भी बात हुई। खैर अब वक्त गुजर गया। सिर्फ बात करने का मकसद ये है कि छोटे गंधारे बड़े गंधारे लीड कर रहे हैं। अब जिस जिसने जहां जहां पर चीज़ें बाय कर रखी हैं पोजीशनें काटिए, लेकिन इतनी जल्दी नहीं है, लेकिन प्रॉफिट टेकिंग फरमाइएगा। अब चीज़ें यहाँ से बॉटम से उठी हैं तो ये थोड़ा ऊपर तो जाएंगी, जब ऊपर जाएं तो बेचिएगा माल, जब वहां से वापस आए तो फिर लीजिएगा। दीवान फारूक मोटर में से निकले हैं बाईस पैसे। अब वैसे वैसे बड़ी अच्छी बात है यार, इसने हमारा बड़ा साथ दिया। जिन दिनों <laughs> मार्केट नीचे थी <laughs> इसमें से पैसे कमाए हैं हमने। अब हालांकि डिफॉल्टर सेगमेंट में था, और मैंने ये रिकमेंड किया था अपने दोस्तों को कि भाई ये आप बाय कर लें। फिर साढ़े छः रुपये के ऊपर हमने चीज़ें बेची और आखिरी सेलिंग जो थी हमारी तरफ से वो 6.94 की थी। वो मैंने टेक्स्ट भेजा था कि भाई 6.94 पर सारी पोजीशंस काट दें। तो चलें, अच्छी बात है यार, हमें तो अच्छे लगते हैं शेयर जो हमें पैसे देते हैं। देखिए शेयर जो है वो डिफॉल्टर सेगमेंट में हो, छोटा हो, बड़ा हो, गाड़ियां बनाते हों, केमिकल बनाते हों या सर्विस सेक्टर हो, वेले रहते हों, we don't care. हमने सिर्फ ये देखना होता है कि यार हमें कौन सी चीज़ अच्छे रेट पर मिल रही है, किसमें हमें को थोड़ा सा जान नज़र आ रही है, हम वो बाय कर लेंगे। आगे सब कुछ ठीक होता है। फिर आगे चलें जी और ऑटोमोबाइल पार्ट्स की बात करें तो आए हाय हाय, ग्रीनरी है, ग्रीनरी है, ठीक है यार सारे। अब हम किसके बारे में क्या बात करें, सारे सही हैं, सब में अच्छी बात है, सब में ही इम्प्रूवमेंट आई है। चलें पैंथर में भी दो रुपये पड़े हैं। जनरल टायर तो खैर मेरा ख्याल है शायद एक वक्त में ये अपर कैप भी मेरा ख्याल है शायद हुआ था, अगर नहीं हुआ तो चलें, मुझे लगता था कि शायद ये अपर कैप हुआ। आगे चलें जी और देखते हैं जी कि केबल एंड गुड्स की बात करें, पाकिस्तान केबल नीचे, कोई बात नहीं। एमको के बारे में भी लोगों को बड़ा जनाब लोगों ने ना घुमा घुमा के मरवाया है। अब मैं ये मैं नहीं कह सकता कि मरवाया, लेकिन यार ये ना मैं आपको एक बात बताऊं, ये इस किस्म की ना मैं अक्सर अपने क्लाइंट्स के साथ भी यही बात करता हूँ, आज आपको भी मैं यही कहता चलूँ कि यार ये इस चक्कर में ना पड़ा करें कि जी वो फलां बंदा इस शेयर को खरीद रहा है और मैं भी खरीद लूँ, न्यूज़ आई है कि जी वो फलां बंदे ने इसके अंदर एंट्री डाल दी है और अब ये पता नहीं तीस रुपए से उठना है और इसने हजार रुपए पे चला जाना। यार इस किस्म की बातों से परहेज किया करें। यकीन कीजिए मैं अपने क्लाइंट्स के साथ हर मीटिंग में हर जगह हर बात यही करता हूं और आप लोगों से भी यही गुजारिश करता हूं कि यार इस किस्म की बातों के पीछे ना जाया करें कि जी ये शेयर उठेगा और ये यहां तक चला जाएगा। यार क्यों चला जाएगा, कोई रीजन भी तो हो ना। एक चीज हमेशा याद रखिए, जब आप स्पेकुलेशन ढूंढेंगे, स्पेकुलेशन के पीछे चलेंगे तो फिर मार खाएंगे। मैं सही बात कर रहा हूं आज, मैं ना बिल्कुल वो क्या कहते हैं ना पढ़ी लिखी बात, चले हमें हमसे भी कभी कभी पढ़ी लिखी बातें हो जाती हैं। टेक्निकल्स की बेस पर काम कीजिए, फंडामेंटल्स की बेस पर काम कीजिए, न्यूज को फैक्टर इन कीजिए, इकोनॉमिकली पोजीशन को फैक्टर इन कीजिए, इंटरनेशनल अफेयर्स को फैक्टर इन कीजिए और डिसीजन कीजिए, कुछ नहीं होता। जब आप इस चक्कर में पड़ते हैं कि मार्केट कुछ और कह रही है, शेयर के फंडामेंटल कुछ और कह रहे हैं, टेक्निकल्स कुछ और कह रहे हैं और आप किसी की बातों में आके शेयर उठा लेते हैं। और ख़ास तौर पर ना अब ये मार्केट थोड़ी बेहतर हुई है ना, facebook से परहेज कीजिएगा। मैं सही बात बता रहा हूँ आपको, यकीन कीजिए हमारी भी बातें चलती हैं facebook के ऊपर, आ, लेकिन facebook को अगर देखना है तो उस बंदे की facebook को देखिएगा जिस बंदे का यूट्यूब का चैनल भी हो। ये मेरी बात कभी आपको याद आएगी <laughs> कि ये facebook और यूट्यूब में क्या फर्क है। कभी जिंदगी में मौका मिला ना, अब बात किसी और तरफ निकल गई है, इसके ऊपर वीडियो बनाऊंगा मैं कि ये facebook में और यूट्यूब। आपको याद होगा मैं हमेशा ये कहा करता था पहले भी कि यार चलो यूट्यूब को देख लिया करें, आ, facebook ना देखा करें। ये आप यूं समझ लीजिए कि <laughs> चले छोड़े यार, फिर मामला तो आजकल वैसे थोड़े ख़राब हुए हैं कुछ लोगों के साथ, फिर कॉलें आनी शुरू हो जाती है। खैर सीमेंट सेक्टर की बात करें तो सीमेंट सेक्टर के भी चलें बहरहाल सुनी गई है यार। अटक सीमेंट छः रुपये ऊपर, वेरी गुड। और बेस्ट वे सीमेंट में भी चलें तीन रुपये पड़े हैं। एक होता है सीमेंट, एक होता है सीमेंट। आजकल सीमेंट आई है, सीमेंट नहीं है। डीजी खान में भी चलें चार रुपये पड़े, अच्छी बात है यार। आ, हमने तो खैर डीजी खान को गंधारे में बदलवा दिया था फिफ्टी परसेंट, तो चले वो भी चल गया, ये भी चल गया, ठीक है यार, अब दोनों तरफ इंजॉय करें। हम्म लकी सीमेंट में भी चलें बत्तीस रुपये पड़े हैं। मैपल लीफ तो अपर अपर कैप हुआ, आ, पावर शावर भी हो गए, ठीक है। चलें यार, जिन्होंने खरीद रखे हैं ना, अब वो सुकून से पोजीशनें काटें बैठ के, ज़रूरत नहीं है बाय करने की। केमिकल सेक्टर की बात करें, बाइफो के अंदर एक रुपये चवालीस पैसे का इजाफा। बर्जर एक वक्त में तो मुझे बर्जर लग रहा था कि शायद ये अपर कैप हो जाएगा, लेकिन पचासी रुपये से नीचे आ गया वापस। चलें कोई बात नहीं, आना भी चाहिए ना कुछ चीज़ों को। आ, आगे चलें, ईपीसीएल में छब्बीस पैसे का इजाफा है, कुछ इजाफा नहीं है। लॉटे केमिकल में तैंतीस पैसे का इजाफा, कुछ ख़ास इजाफा नहीं है। छोटा निमर पैंतालीस पैसे ऊपर है, गुड। देखिए केमिकल सेक्टर को देखकर अभी भी मुझे इसके अंदर कुछ चीज़ों के अंदर स्पेस लग रही है जहां पर एंट्री बन सकती है, ठीक है ना। अब गौर फरमाइए, उन सारे शेयर मैं ही तो नहीं ना दसना। आगे चलें जी, क्लोज एंड म्यूचुअल फंड को छोड़ दें, कमर्शियल बैंक्स चलें, लगते हैं बैंक्स को भी थोड़ी सी जान आई है यार। ये बैंक्स के हवाले से मैंने वीडियो करनी थी, लेकिन वीकेंड के ऊपर मैं इतना बिजी था, इतना बिजी था कि वीडियो बनाने का टाइम जो है वो भी बड़ी मुश्किल से मिला था। मुझे तो एक वक्त में ऐसा लग रहा था कि शायद वीडियो भी मिस हो जाएगी, लेकिन बहरहाल वो बन गई। नहीं तो बैंक्स पर एक वीडियो बनानी थी मैंने, वो बनाएंगे फिर इंशाल्लाह यार, देखेंगे।
बीओपी आठ पचास, फैसल बैंक छः रुपये का इजाफा हबीब बैंक में, वाह बहुत अच्छा इजाफा यार। एमसीबी में पाँच रुपये का इजाफा। एमसीबी का तो खैर बहरहाल हमने स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर सारा कुछ उसको फॉलो कर लें, अय्याशी हो जाएगी आपकी। आगे चलें जी, इंजीनियरिंग सेक्टर में आगा शागा चले हैं आज और बड़े अच्छे चले हैं। आयशा स्टील में तो बहुत ही अच्छी बात है यार। मैं पिछले दिनों आयशा स्टील के हवाले से ये बात कर रहा था कि यार मुझे नहीं समझ लगती कि इसके ऊपर इतना इम्पैक्ट जो है वो क्यों आया है, इसका इंटरेस्ट रेट इधर इधर उधर की बातों का। हो सकता है मेरे वो फाइनेंशियल्स पढ़ने में कोई गलती हुई हो, कोई इतनी ज़रूरी तो नहीं है कि हमें हर चीज़ का पता होता है, लेकिन बहरहाल मेरा अभी भी ख्याल यही है कि यार ये शेयर अच्छा है, ये बड़ी मार खा के ये कंपनी थोड़ी बेहतर हुई है और मेरा ख्याल है कि ये मज़ीद बेहतर हो जाएगी। आगे चलें जी, I N I L में बड़ा अच्छा इजाफा यार, पाँच रुपये का। इंटरनेशनल स्टील में भी चलें, तीन रुपये पड़े हैं, बहरहाल सभी चले हैं। फर्टिलाइज़र सेक्टर में दोबारा फिर कुछ बेहतरी आने के चांसेस पैदा हुए हैं। एफ एफ सी ठीक है, फातिमा फर्टिलाइज़र से दूर रहिए। अब ये देखें, मैं आपसे कह रहा हूँ दूर रहिए, ठीक है ना। आगे चलें जी, फूड सेक्टर की बात करें, अल शहीर छा गया है चौदह रुपये पर तिरासी पैसे के इजाफे के साथ। बनीज बुनीज भी चले हैं, लेकिन अल शहीर के अंदर जो इम्प्रूवमेंट है वो सबसे बेहतर मुझे लग रही है। फौजी फूड को तो खैर पड़ी है मार। आ, आगे चलें जी, मेटको शेटको हैं, नेशनल फूड में छः रुपये का इजाफा, ओए होए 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 होए, अच्छी बात है। ठीक है यार। बाकी ग्लास एंड सिरामिक्स की बात, यार ये पिछले दिनों दोस्त कह रहे थे कि जी आप ग्लास एंड सिरामिक्स के बारे में बात ही नहीं करते। यार ये चीज़ें बहुत ऊपर निकल गई हुई थी ना, अब ये थोड़ी सी नीचे आई हैं तो देखेंगे इंशाल्लाह। लेकिन लेकिन पॉइंट To बी नोटेड, यहाँ पर एक बात जहन में रखिएगा, हर शेयर के टॉप टेन सेक्टर में रहने का एक वक्त होता है, ठीक है। किसी दौर में टीआरजी, हैस्कोल, बाइको शाइको और इसके साथ को दो तीन शेयर और हुआ करते थे, फिर उसको रिप्लेस किया और टेली शैली आ गए, फिर उसको रिप्लेस किया, फिर ये आ, इसमें से ग्लास में से ये ट्रिपल जी एल और ये शेयर्स आ गए, ठीक है ना। अब शायद किसी और का वक्त हुआ चाहता है। <laughs> इसमें से अपनी मर्जी का मतलब निकाल लीजिए। आगे चलें जी, इंश्योरेंस सेक्टर की बात करें तो इंश्योरेंस सेक्टर बहरहाल आज कुछ इतना नहीं चला। अच्छी बात है ना यार, सारे से अगर चल जाएंगे तो फिर हम स्विचिंग कैसे करेंगे, प्रॉफिट टेकिंग करके शेयर दूसरे शेयर दूसरे सेक्टर में से कैसे खरीदेंगे। आगे चलें जी, इन्वेस्टमेंट बैंक्स की बात करें तो ओके, एफ एन ई एल में सिर्फ सात पैसे पड़े हैं, चलें कोई बात नहीं। जे एस सी एल में सिर्फ इकतालीस पैसे पड़े हैं, pakistan stock exchange में छियासी पैसे पड़े हैं। ठीक है, बहरहाल अभी आपके इन्वेस्टमेंट बैंक्स में स्पेस मौजूद है। और दूसरा मैंने सेक्टर भी कौन सा कहा था जिसमें स्पेस मैंने कहा था अभी मौजूद है, आ, यार अब मेरे जहन से निकल गया, शायद केमिकल सेक्टर था। हाँ यहाँ बिल्कुल बिल्कुल केमिकल सेक्टर और इन्वेस्टमेंट सेक्टर में स्पेस अभी है। आगे चलें जी और मिसलेनियस की बात करें, बादशाह चार रुपये ऊपर है, इकोप में दो रुपये तीस पैसे पड़े। आगे चलें जी, पेस में भी चले नौ पैसे पड़ गए हैं। यार ये पाकिस्तान होटल डेवलपमेंट में इतना क्यों पड़ते हैं पैसे, ये मुझे नहीं पता, यकीन कीजिए मुझे नहीं पता, इसलिए मैं इससे दूर ही रहता हूँ। शिफा में बहरहाल आठ रुपये पड़े हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन हमारे पास अब नहीं है। जब था तब हमने इस हमने तो इसको दो सौ पंद्रह पे बेच दिया था। अब देखेंगे दोबारा अगर खरीदना हुआ तो। मुदारबाज को छोड़ दें, मार्केट इतनी अच्छी चल रही है इसलिए मुदारबाज नीचे हैं। ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन की बात करें तो पीपीएल में पाँच तकरीबन साढ़े चार पाँच रुपए का इजाफा है, बहुत अच्छा इजाफा है। मैं गुज़िश्ता काफ़ी दिनों से कह रहा था कि जी जिन्होंने सोना है लेकर चीज़ें वो लेके सो जाए। आगे चलें जी, ऑयल एंड गैस मार्केटिंग की बात करें, अटक पेट्रोलियम नीचे है और बाकी सारे हैं ऊपर, कोई बात नहीं। शेल में पाँच रुपए का इजाफा, पीएसओ तो एक वक्त में अपर कैप में मेरा ख्याल है शायद हुआ था, लेकिन बहुत अच्छा इजाफा है, ग्यारह बारह रुपए का इजाफा है, जाएगा दो सौ रुपये के ऊपर। जिनके पास है सुकून कीजिएगा। पेपर एंड बोर्ड की बात करें, मैरियट को पड़ी है मार और बाकी सब के अंदर बहुत अच्छी इंप्रूवमेंट है। आ, थोड़ा इंतज़ार करें। फार्मास्यूटिकल ने आज बहुत अच्छा परफॉर्म किया, पूरा सेक्टर ही बड़ा अच्छा चला है। छोटे ग्लैक्सो से लेकर और सर्ल तक बहुत अच्छी इंप्रूवमेंट है। अब जिन जिन लोगों ने ये चीज़ें संभाल के रखी हुई थी वो अभी थोड़ा सा और हाथ टाइट रखिएगा, चीज़ों में से को आठ आठ दस दस परसेंट प्रॉफिट लीजिएगा, देन पोजीशन काट दीजिएगा। मैंने तो आज अपने दोस्तों को ये कहा है कि भाई पोजीशन काटनी शुरू कर दें। पावर जनरेशन की बात करें तो सूरत हाल बहुत अच्छी है। कैपको भी बत्तीस रुपये पर है। देखिए ग्रीन नज़र आ रहे हैं, ग्रीन नज़र आ रहे हैं, ये आंखों का धोखा भी होता है, लेकिन अगर आप थोड़ा सा गौर फरमाएंगे तो काफ़ी शेयर्स के अंदर आपको थोड़ी सी स्पेस नज़र आएगी, उसको पकड़िए और बस में बैठ जाइए। आगे चलें जी, रिफाइनरीज की बात करें, अभी रिफाइनरीज नहीं चली, रिफाइनरीज के चलने का वक्त अभी नहीं हुआ।
आज तो सारा पैसा लगा है ऑटोमोबाइल सेक्टर में और फार्मास्यूटिकल में, और उसका इम्पैक्ट बहरहाल पूरी मार्केट पर ज़रूर आया है। आगे चलें जी, सिंथेटिक को छोड़ दें, टेक्नोलॉजी सेक्टर की बात करें, अवेंसियन में तीन रुपये पड़े हैं, हम नेटवर्क में कुछ नहीं पड़ा, मीडिया शीडिया में भी कुछ नहीं पड़ा, नेटसोल में भी चार रुपये का कोई ख़ास इजाफा नहीं है। पीटीसीएल गया नौ रुपये चौबीस पैसे पर, बड़ी अच्छी बात है जी, हमारा बड़ा पसंदीदा शेयर है ये, हमने जब भी इसमें ट्रेड किया है फ़ायदा हुआ है, आज तक नुकसान नहीं हुआ। टेक्सटाइल कंपोजिट को देखें तो निशात चूनिया कहाँ गया यार? निशात चूनिया में एक रुपये छियासठ पैसे का इजाफा है और निशात मिल में छः रुपये का इजाफा है। वेरी गुड, बहुत अच्छे जी। लेकिन ये हमें टॉप टेन सेक्टर में नज़र नहीं आया, इसका मतलब ये है कि इसके अंदर थोड़ी थोड़ी सी बाइंग हुई है और पूरे सेक्टर के अंदर हुई है। स्पिनिंग में भी ठीक है सूरत हाल, लेकिन इतना हमारी स्टडीज़ नहीं है। वीविंग को भी छोड़ दें, शुक्र है यार हमारा शेयर भी चला थोड़ा सा है। ये पाकिस्तान टोबैको, इसमें हम फंसे हुए हैं यार, निकल आएंगे अभी इंशाल्लाह। ट्रांसपोर्ट की बात करें तो पीआईए चार रुपये उन्नीस पैसे पर क्लोजिंग है। पीआईसीटी की बात करें दो रुपये सत्तर पैसे का इजाफा है। आ, ये ठीक है यार, ये सारे शेयर ही अच्छे लेवल्स पर है। चलें यार, क्या याद करेंगे। ट्रांसपोर्ट सेक्टर के सारे शेयर में अभी भी बाइंग बनती है, अय्याशी करें जी, जेड़ा मर्जी चुक लो। <laughs> बस यार आज के लिए सिर्फ इतना ही। खुश रहें, आबाद रहें। हमेशा एक चीज़ याद रखिएगा, स्टॉक मार्केट जो है जागते लोगों का बिजनेस है, इसको कारोबार समझिए, इसमें परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। मार्केट ऊपर भी जाती है, मार्केट नीचे भी जाती है। आज मार्केट ने बारह सौ पॉइंट डाले, हो सकता है कल मार्केट छह सौ निकाल दे, डरा नहीं रहा, वैसे एक मिसाल दे रहा हूँ। इसलिए इसके साथ चलने की कोशिश करें। जब मार्केट आपको मौका दे सेल करें, जब मार्केट आपको मौका दे बाय करें। बाइंग सेलिंग का नाम ही स्टॉक मार्केट है। ज़बरदस्ती बाइंग करने की कोशिश ना करें, ज़बरदस्ती सेलिंग करने की कोशिश ना करें, फिर इंशाअल्लाह ताला आप देखिए कि मार्केट आपको दे के जाएगी, ले के नहीं जाएगी। अल्लाह हाफिज़।